आज में लेकर आएंगे नेस्ट आपका उसी सीरिज में चला है जो आपकी तेरा कॉस्ट नमबर 18 मतलब अठारा आपके समय प्रूब्डेट करना मतलब सिद्द करना है क्या सिद्द करना है sin x minus sin y बर्टे Cos x धन Cos bij बराबर होता है 10 x minus by upon two क्लिएर ए करना है तो बहती है आजान देखते हैं हमकुछ नहीं करना है हम क्या कर सकते हैं sin x minus sin y मतलब sin c minus sin d की या इंटेटी रख सकते हैं sin c minus sin d की या इलिटेटी जो होती हैं वो यह आपर मैं लिख दे रहा हूं sin c minus sin d बराबर होता है 2 into cos c plus d upon 2 into sin c minus d upon 2 clear और cos c minus plus cos d यहाँ पर लगेगी cos c plus cos d equal to होता है 2 into cos c plus d upon 2 into cos c minus d upon 2 clear यह है तो हम यहाँ पर यह identity रख देते हैं हमारा दिया यह है हम यहाँ यहाँ पर लिख से शुरू करते हैं क्या से LHS है ना LHS क्या दिया आपके लिए sin c minus sin d तो हम यहाँ इसको यह लिख सकते हैं 2 into cos c c की value है x plus by आपके d की value है upon 2 into sin c minus d मतलब x minus by upon 2 clear बटे cos c plus cos d मतलब यह वाली identity कौनसी यह वाली तिया पर रखोगे आप 2 into cos x plus by upon 2 into cos c minus d upon 2 clear देखो a और यह दोनों से में आपस में cancel हो जाएगा बचा क्या आपका sin x minus by upon 2 upon cos x minus by upon 2 यही बचा की नहीं बचा आपको पता है sin x upon cos x क्या होता है 10 x होता हम इसको लिख सकते हैं 10 x के थीटा की value दिये क्या दी है x minus by upon 2 तो आपको यही चाहिए था देखो यह आपका rhs दिया है यह आपका lhs आच चुका है दोन एक कोल मतलब lhs is equal to rhs यह आपको प्रूब करना था हम प्रूब कर चुके हैं तो इस प्रकार से आपके बहुत ही कीजी कॉस्टन है यह आपका कॉस्टन है आप हमार केनल को सब्सक्राब कीजिए लाइक कीजिए और अधिक से अधिक सेर कीजिए थैंक यू